गोंदिया शहर को प्लास्टिक मुक्त बनाकर सुंदर और स्वस्थ बनाने के उद्देश्य से आज मुंबई में एकता फाउंडेशन के माध्यम से पूर्णा पटेल के नेतृत्व में रामनगर क्षेत्र में सफाई अभियान चलाया गया। पूरे रामनगर क्षेत्र से प्लास्टिक एकत्र करने के अलावा नागरिकों से बातचीत कर परिसर को साफ सुथरा रखने की अपील की गई। निखिल जैन निदेशक गोंदिया शिक्षा संस्थान, करण चौहान प्रमुख गोंदिया नगर परिषद, दीपिका मिश्रा फाउंडेशन मुंबई, गोंदिया शिक्षा संस्थान के प्रधानाचार्य और प्रोफेसर देवर्थ बैनर्जी, गुजराती स्कूल के शिक्षक, नगरपालिका सफाई कर्मचारी उपस्थित थे। पूर्णा पटेल के नेतृत्व में गोंदिया को प्लास्टिक और कचरे से मुक्त करने के उद्देश्य से मुंबई में एकता शाह फाउंडेशन के माध्यम से 3 जून 2022 को गोंदिया में सफाई अभियान शुरू किया गया था। इसकी शुरुआत मोक्षधाम और डंपिंग यार्ड क्षेत्र से हुई। बाद में बाजार क्षेत्र और शहर की मुख्य सड़कों पर सफाई अभियान चलाया गया। 25 जून को रामनगर क्षेत्र में यह सफाई अभियान चलाया गया। प्लास्टिक को रामनगर बाजार चौक, रामनगर परिषद स्कूल, मनोहर कॉलोनी, ढोटे प्रेस से नटवरलाल मानिकलाल दलाल कॉलेज तक एकत्र किया गया। प्लास्टिक को दो तरह से एकत्र किया गया, पुनः प्रयोज्य प्लास्टिक और गैर पुनः प्रयोज्य प्लास्टिक पहले एकत्र किए गए। प्लास्टिक को यहाँ से सीधे उपयोग के लिए चंद्रपुर स्थित सीमेंट फैक्ट्री में भेजा जाता था। पूर्णा पटेल और निखिल जैन ने कहा कि आगे एकत्रित किए गए जाने वाले प्लास्टिक को चंद्रपुर स्थित कारखाने में अलग अलग से भेजा जाएगा। आपका स्वास्थ्य आपकी जिम्मेदारी है और सभी को साफ रखने से आपका परिसर साफ रहेगा। पूर्णा पटेल और निखिल जैन ने सभी से अपनी जिम्मेदारी के अनुसार परिसर को साफ रखने की अपील भी की। इस समय प्राचार्य जूनी, प्राचार्य निकोस, प्राध्यापक एजाज शेख, प्राध्यापक भावेश जसानी, प्राध्यापक परवीन कुमार, प्राध्यापक बबन मेश्राम, प्राध्यापक उर्विल पटेल, प्राध्यापक योगेश बैस, प्राध्यापक कदम्बे, प्राध्यापक पाटिल, प्राध्यापक तृप्ति पटेल, रवि राहंगडाले, शिवम अग्रवाल, रचित पटेल, एनसीसी और एनएसएस के नटवरलाल मानिकलाल दलाल कॉलेज के स्वयंसेवक, संस्कृति महिला मंडल सदस्य, गुजराती विद्यालय के शिक्षक एवं कर्मचारी, नगर परिषद के स्वच्छता विभाग के कर्मचारी भी उपस्थित थे। INBCN NEWS के लिए गोंदिया से अभिषेक भटनागर।